हेलो ट्वेल्थ क्लास, कैसे हो आप सभी? मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे और अपना काम समय पर कर रहे होंगे। बेटा, पहले की वीडियो में हमने क्या था, अपनी सेकंड जो हमारी थर्ड कविता है हम उसके बारे में अब पढ़ रहे हैं। कुंवर नारायण द्वारा रचित है कविता के बहाने, और इसका सेकंड पार्ट है हमारा बात सीधी थी पर। इसके दो भाग हैं। कविता के बहाने, इसके अंदर कवि ने क्या है, तीन, पहले मैं थोड़ा इसके बारे में, कवि के बारे में जान लेते हैं, जिसके कवि क्या हैं, कुंवर नारायण हैं। कुंवर नारायण नई कविता के जो कवि होते हैं उनमें से इनका प्रमुख स्थान है। इनका जन्म 19 सितंबर उन्नीस सौ सत्ताईस में, 19 सितंबर उन्नीस सौ सत्ताईस में उत्तर प्रदेश के फैजाबाद के जनपद में हुआ था। फिर आता है इनके कुछ, हम इनके बारे में जान लेते हैं। इनके कुछ काव्य संग्रह होते हैं, यानी जो सारी कविताएं इकट्ठे करके इन्होंने कुछ काव्य संग्रह बनाए, जैसे चक्रव्यूह है, परिवेश, हम तुम, आमने सामने कोई दूसरा नहीं, इन दिनों। फिर इनकी कहानी है, कहानियों के संग्रह बनाए इन्होंने, आकारों के आसपास, समीक्षा, आज से आज और आज से पहले। फिर इनके कुछ साक्षात्कार हैं, मेरे साक्षात्कार। साक्षात्कार का मतलब होता है बेटा इंटरव्यू, यानी मेरे साक्षात्कार, यानी कुछ इन्होंने इंटरव्यू दिए हैं उसके बारे में भी इन्होंने बताया गया है। फिर इन्होंने साहित्यिक विशेषताएं लिखी थी इन्होंने अपनी, कि कहीं कहीं पर घूमे तो उसके बारे में इन्होंने लिखा है, कि कहीं भी जो इन्होंने भ्रमण किया उनके बारे में इन्होंने प्रयोग कर दिया। तो बेटा हम इसके दो पार्ट हैं इस कविता के। अब कविता के बहाने फर्स्ट भाग था, उस भाग में क्या था कि जो कवि होता है वो तीन उदाहरण लेता है। एक क्या लेता है, चिड़िया का, एक फूल का और एक बच्चे का। कि पहले वो चिड़िया का उदाहरण लेता है कि जो हमारी जो कविता है वो चिड़िया की तरह उड़ान भरती है, लेकिन चिड़िया की उड़ान तो क्या होती है, सीमित होती है, वो इस घर से उस घर से उड़कर यानी सीमित उड़ान तक उड़ती है, फिर थक जाती है। लेकिन जो हमारी कविता होती है उसकी उड़ान असीमित होती है, वो कहीं भी जा सकती है, यानी उसके अंदर कल्पना के भाव लगे हुए होते हैं, कल्पना के पंख लगे होते हैं कविता के अंदर, कि उस पंखों के द्वारा जो हमारी कविता है वो कहीं भी पहुंच जाती है, उसकी उड़ान असीमित होती है। इसलिए कवि कहते हैं कि चिड़िया कविता की उड़ान को नहीं जान पाती। सेकंड में आता है हमारा कविता और फूल।
यानी जिस प्रकार फूल खिलते हैं, लोगों को सुगंध देते हैं, उसी प्रकार हमारी कविता भी खिलती है और लोगों को रस उत्पन्न करती है, उनका मनोरंजन करती है। लेकिन कहता है कि फूल कुछ समय बाद खिलकर मुरझा जाते हैं, लेकिन जो कविता के भाव होते हैं वो एक बार खिलने के बाद कभी नहीं मुरझाते। यानी आप कविता के एक बार देखो, कोई कविता हमने, हो सकता है आपके छोटे भाई बहन ने, बड़े भाई बहन ने कभी पढ़ी हो, और उस उसी कविता को आज हम भी पढ़ रहे हैं, तो यानी उस कविता का रस पहले उनके मनोभावों को उन्होंने पढ़ा था, आज हम पढ़ रहे हैं। लेकिन ध्यान से देखो, कभी वो फूल, मान लो आज एक फूल आपके बड़े भाई बहन ने देखा हो और कब उसके अंदर जो सुगंध थी, क्या आज वो सुगंध उस फूल में हमें मिल सकती है? नहीं मिल सकती, क्योंकि फूल मुरझाने के बाद सुगंध नहीं देते, वो सिर्फ खिले होते हैं तभी लोगों को सुगंध देते हैं। लेकिन जो हमारी कविता होती है वो क्या होती है कि असीमित, यानी उसका कोई क्षेत्र नहीं है, उसकी कोई जगह नहीं है, उसकी कोई सीमा नहीं है, वो हर पल लोगों को रस देती है, उस उनका मनोरंजन करती है। फिर आता है एक बच्चे की तरह कि कविता को कवि ने क्या बताया, खेल बताया है कि जिस प्रकार बच्चे होते हैं बाहर भीतर इस इस घर में उस घर में हमेशा खेलते रहते हैं, उसी प्रकार कविता भी क्या है, बच्चे के खेल के समान होती है। लेकिन कविता, इसमें कवि कहता है कि जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं वो यदि दो घरों के बीच में लड़ाई हो चुकी हो, उनके बीच में द्वेष हो, तो वो उन दो घरों को एक कर सकते हैं। क्योंकि कई बार आपने देखा हो बच्चा खेलते खेलते इस घर से उस घर में चला जाता है, उन एक बच्चा ही होता है जो, जो दो घरों को एक कर देने का अर्थ जाता है, माने होता है, अर्थ पहचानता है, लेकिन वो चीज़ें कविता के अंदर नहीं होती। अब इसका सेकंड पार्ट आता है बेटा हमारा, बात सीधी थी पर। इसमें कवि कहता है कि मेरे पास एक सीधी सी बात थी पर पर उसके साथ क्या हुआ। यानी कवि कवि कहना चाहता है कि मैं लोगों को एक सीधी सी बात बताना चाहता था, लेकिन पर पर मेरे साथ कुछ घटना होती है, वो घटना क्या होती है उस बारे में पढ़ते हैं। कवि कहता है बात सीधी थी पर एक बार, इसमें कवि कहता है कि मेरे पास एक सीधी सी बात थी पर एक बार वह भाषा के चक्र में जरा टेढ़ी फंस गई। यानी जब मैं भाषा का प्रयोग, उस बात को भाषा के अंदर प्रयोग करने लगा तो भाषा के चक्कर में वह बात टेढ़ी हो गई, यानी लोगों के समझ से वो बात खत्म हो गई। उसे पाने की कोशिश में भाषा को उल्टा पुल्टा तोड़ा मरोड़ा। फिर कवि कहता है मैंने अपनी उस बात को पाने के लिए अपने भाषा को उल्टा पुल्टा यानी शब्दों को आगे पीछे किया, तोड़ा मरोड़ा यानी पंक्तियों को घुमाया फिराया, कि या तो बात बने या फिर भाषा से बाहर आए। कि या तो मैं लो, जो लोगों को बात समझाना चाहता हूँ, जो अपने मन के भाव बताना चाहता हूँ, या तो उनको वो समझ में आ जाए, या जो मेरी बात है मैं कहना चाहता हूँ वह इस भाषा से बाहर निकल आए। लेकिन इससे भाषा के साथ साथ बात और भी पेचीदा होती चली गई। लेकिन जो मेरी बात थी, मेरे मन के भाव थे, वह भाषा के चक्कर में फंसकर और भी जटिल होती चली गई। पेचीदा यानी जटिल यानी मुश्किल होती चली गई, यानी वह बात लोगों के समझ से परे हो गई, यानी जो मेरे मन के भाव थे वो ख़त्म हो चुके, और यानी जो मैं लोगों को कहना चाह, लोगों को समझाना चाहता था, वो अब लोगों की समझ से परे हो चुका था। इसमें देखो बेटा, इसमें कवि कहना चाहता है कि मैं लोगों को अपने मन के भाव समझाने के लिए किसी चमत्कारपूर्ण शब्दावली का प्रयोग करना चाहता है, साहस करता है, लेकिन कविता की बात स्पष्ट नहीं हो पाती कि वो चमत्कार से शब्द डालता है जिससे उसकी कविता अधिक रोचक हो जाए, उसके अंदर ऐसे रस डालता है लोगों को, रस उत्पन्न लोगों को, लेकिन क्या कहता है उसकी वो बात ही ख़त्म हो जाती है। इसमें देखो साथ साथ दो शब्द आए हैं तो इसमें पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार का प्रयोग हुआ है। फिर हमारा आया है बेटा इसके अंदर जरा। जरा क्या है हमारा उर्दू भाषा का शब्द है, उर्दू भाषा का शब्द इसमें प्रयोग किए गए हैं। सरल सहज स्वाभाविक खड़ी बोली का प्रयोग हुआ है हमारा, उर्दू भाषा के शब्दों का प्रयोग हुआ है। अब इसका सेकंड पार्ट देखो, सारी मुश्किल को धैर्य से समझे बिना, यानी कवि कहता है कि मेरे सामने जो मुश्किलें आती हैं, यानी अपनी बात को लोगों को समझाने के लिए, कि उन सारी मुश्किलों को यानी ध्यान से समझे बिना मैं पेंच को खोलने के बजाय, यानी अपनी बात को, एक मिस्त्री का ये उदाहरण ले लेते हैं बेटा, जैसे कि मिस्त्री होता है, यदि वो कोई काम करता है और वो एक पेंच को ढीला करने की कोशिश करता है, लेकिन वो ढीला करने के बजाय उसे उल्टी तरफ उसको कसता चला जाता है, और जो पास में बैठे लोग क्या हंसते रहते हैं उसको सुन देख करके कि देखो एक मिस्त्री है, फिर इसको ये भी नहीं पता कि पेंच किस तरफ खुलेगा। उसी वो काम कवि करता है कि मैं सारी मुश्किल, मेरे सामने जो मुश्किलें आते हैं उन्हें आसानी से उन्हें समझे बिना मैं पेंच को खोलने के बजाय, यानी जो मेरी बात के अंदर जो पेंच फंस चुके थे, मैं उस पेंच को खोलने अपने यानी अपनी बात को भाषा चक्कर में निकालने की बजाय उसे बेतरह कसता चला जा रहा था। अर्थात मैं अपनी बात को भाषा के चक्कर में और तेज़ी से फंसाता जा रहा था, क्योंकि इस करतब पर मुझे साफ सुनाई दे रही थी।
कर्तव्य होता है कार्य, क्योंकि मुझे मेरे इस कार्य के ऊपर मुझे साफ साफ सुनाई दे रही थी तमाशबीनों की शाबाशी और वाह वाह। तमाशबीन होते हैं जो वहाँ पर बैठे हुए, जो तमाशा देखते हैं जो लोग, यानी मेरे पास भी कुछ व्यक्ति बैठे हुए थे, मैं जो कविता लिख रहा था तो वहाँ पर बैठे हुए तमाशबीन क्या मुझे वाह वाह ही कर रहे थे कि क्या कवि तू क्या काम कर रहा है। आखिरकार वही हुआ जिसका मुझे डर था। इसमें कवि कहता है कि अंत में वही हुआ जिसका मुझे डर था, जोर ज़बरदस्ती से बात की चूड़ी मर गई। कि कहता है कि जिस प्रकार मिस्त्री पेंच को जोर जोर से कसता है उसकी चूड़ी मर जाती है, उसी प्रकार कवि कहता है कि जब मैं भाषा जोर ज़बरदस्ती करता हूँ तो उस बात की जो भाषा की जो मेरी बात थी वो उसका मूल भाव ख़त्म हो गया और वह भाषा में बेकार घूमने लगी, अर्थात मेरे मन के भाव बेकार में ही भाषा के चक्कर में फंस कर रह गई। इसमें कवि स्पष्ट करता है कि कवि कविता प्रभावशाली होती है जिसमें कविता के भाव को आसानी से प्रकट किया जा सकता है, लेकिन उसे चमत्कार के चक्कर में फंसने से वो और ज़्यादा मुश्किल हो जाती है। इसमें हमारा जो शब्द साफ, इसके अंदर हमारा क्या है, उर्दू भाषा के शब्दों का प्रयोग किया गया। वाह वाह, इसमें पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार का प्रयोग हुआ है। अब इसका बेटा हम लास्ट पार्ट देख लेते हैं। हार कर मैंने उसे कील की तरह उसी जगह ठोक दिया। यानी एक देखो, एक मिस्त्री होता है, बार बार उस पेंच को कभी खोलने की कोशिश करता है लेकिन उसको कस देता है, लेकिन अंत में जो कुछ काम नहीं चलता तो उसको वही सी जगह वो ठोक देता है, उसको उसी वहीं पर कील को लगा देता है। तो उसी प्रकार कवि कहता है कि हार कर कि मैंने अपनी तरफ से सारी कोशिशें करके देख ली थी, यानी उसको भाषा को उल्टा पुल्टा हर जगह सारी कोशिशें की, लेकिन हार कर मैंने अपनी बात को वहीं पर छोड़ दिया। ऊपर से ठीक ठाक पर अंदर से न तो उसमें कसाव था न ताकत। ऊपर से ठीक ठाक, मान लो कोई भी व्यक्ति होता है, किसी को कविता लिखनी नहीं आती, आपके सामने कोई कविता को लिख दे तो आपको क्या लगेगा, बिल्कुल ठीक ठाक है, बिल्कुल ठीक कविता बनी है। लेकिन उसमें अंदर से, अंदर से यानी मन के भाव रस, लेकिन उसमें अंदर से न कोई कसाव था न कोई ताकत कि उस कविता को पढ़ने से लोगों को न कोई रस का अनुभूति होती थी न उसके कवि के भाव का पता चलता था। यानी अंदर से उस कविता में कुछ भी नहीं था कि जो चीज़ें कविता में होनी चाहिए थी वो कविता में नहीं थी। बात ने जो एक शरारती बच्चे की तरह मुझसे खेल रही थी। कवि कहता है कि जो उसकी बात थी वो एक शरारती बच्चे की तरह उससे खेल रही थी, कि जैसे एक शरारती बच्चा होता है वो खेलते हुए कभी इधर इधर से उधर भागता है, कभी अंदर से बाहर भागता है, कभी कुछ करता है कभी कुछ करता है। तो कहता है कि जो मेरी बात थी वो भी एक बच्चे की तरह मेरे साथ खेल रही थी।
बात ने जो शरारती बच्चे की तरह मुझसे खेल रही थी, मुझे पसीना पहुँचते देखकर पूछा। किसने पूछा पसीना? कि जब कभी हार चुका है, हम हम हार अपनी हार मान लेते हैं और हार मान कहते हैं ये काम नहीं होगा, तो उसको अपनी हार मानते हुए देखकर, उसे पसीना पहुँचते हुए देखकर, जो उसकी बात थी, जिसको वो अपने मन के भाव थे, उसको वो ठीक करना चाहता था, तो उस बात ने एक शरारती बच्चे की तरह कवि से पूछा कि क्या तुमने भाषा को सहूलियत से बरतना कभी नहीं सीखा? उसने उससे क्वेश्चन की क्या कि क्या तुमने जो हमारी भाषा होती सहूलियत होता है आसानी से उसे प्रयोग करना नहीं सीखा? कि तुम एक कवि हो और तुमने भाषा को आज तक सरल सहज शब्दों में उसे प्रयोग करना नहीं सीखा है। अगर आपको ये चीज़ें नहीं आती तो आप कहाँ के कवि हो कि आप हमें अपनी बात को इस शब्दों के जाल में फंसा कर रख देते हो। एक कवि होता है वो अपनी बात को सीधे तरीके से लोगों तक तो पहुंचा देता है, लेकिन आप क्या करते हो, अपनी बात को शब्दों के जाल में फंसा देते हो। तो आप का किस प्रकार के कवि हो कि जो तुमने आज तक अपनी बात को आसानी से सरल शब्दों में लोगों तक पहुंचाना नहीं सीखा है। ये बात, वो बात उससे पूछती है, उसके मन के भाव कवि से प्रश्न करते हैं। तो इसमें देखो बेटा, इसमें एक वो बात क्या होती है, कवि से ये बात स्पष्ट करना चाहती है कि कवि कविता में चमत्कारपूर्ण शब्दावली की कोई आवश्यकता नहीं होती, यानी जो ऐसे शब्द जरूरी नहीं है कि चमत्कार उत्पन्न करते हो इतने, यानी मन के भाव ऐसे होने चाहिए कवि के जो लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करते हों। तो इसमें कवि ने यहाँ पर कविता लिखने के लिए सरल सहज शब्दावली का प्रयोग करने की बात की है। फिर कि हमारे सरल सहज शब्दों से ही हमारी कविता क्या बनती है, प्रभावशाली बनती है। फिर आ गया यहाँ पर मानवीकरण अलंकार का प्रयोग किया गया है, क्योंकि बात कोई बच्चे की तरह बताया गया है, वो बच्चे की तरह बात करती है, वो उसकी जो बात है, उसके जो मन के भाव हैं। फिर आया गया है देखो कि क्या तुमने सहूलियत से भाषा को बरतना नहीं सीखा, नहीं सीखा, यहाँ पर प्रश्नवाचक चिन्ह है, तो यहाँ पर हमारा प्रश्न अलंकार का प्रयोग किया गया है। तो उसे देखो बाद में यहाँ पर प्रतीकात्मक यानी कुछ प्रतीक लिए गए हैं। एक शरारती बच्चा किसका प्रतीक लिया गया, बात का प्रतीक लिया गया है। जैसे वो कील थे, वो प्रतीक बनाए गए थे, अपनी भाषा को हमें प्रयोग कैसे करना चाहिए। यहाँ पर हमारा प्रसाद गुण का प्रयोग किया गया है। तो बेटा ये थी हमारी कविता फोर, जिसके दो भाग थे, जिसमें हमने फ़र्स्ट वाले में कविता के बारे में बताया गया कि वो फूल की तरह कैसे होती है, चिड़िया उड़ान कैसे भरती है, पर कविता हमारी उड़ान कैसे भरती है, कविता एक बच्चे की तरह कैसे होती है, और इसमें कवि ने कविता को हमें शब्दों का कैसे प्रयोग करना चाहिए, हमारी भाषा कैसी होनी चाहिए, इसके बारे में बताया गया कि कवि जब अपन चमत्कारी शब्दावली का प्रयोग करता है तो कैसे उसके मन के भाव शब्दों के चक्कर में फंसकर रह जाते हैं और वो अपने मन की अभिव्यक्ति लोगों तक नहीं पहुंचा पाता। तो ओके स्टूडेंट्स।